खरगोन जिले में जिर्निया थाना शेतर के ग्राम सेमल खुद से मजदूरों को दो माह पहले मजदूरी के लिए करनाटक ले जाकर बंदक बना लिया गया जिसकी शिकायत लेकर मजदूर जिला कलेक्टर कारियले पहुचे और उचित कारिवही के नाम पर गुहार लगाई हम आपको बता दे कि ठेकेदार दो माह पहले लालस देकर मजदूरों को ले गया जहां उन्हें प्रतारित किया जाने लगा इस दोरान पहचान के व्यक्ति को मोबाईल फोन पर सुचना मिलने पर मजदूरों को आजात कराया इस दोरान मजदूरों ने नाम जद बताय कि उक्त तीनों व्यक्ति हमारा शोशन कर रहे थे जिसके खिलाब कारिवही चाहते हैं वहीं प्रससन ने जिर्निया एसडियम को मोखिक रूप से सक्त कारिवही के आदेश जारी कियें खरगौन से जैनत गुपता की रिपोर्ट किसी किसी को तो नहीं दिये इसे ही काम कर रहे हैं क्या वो पानी में काम करवाते हैं हमको और हमारे लड़कियों के साथ बहुत छेड़कानी करें उन्होंने और वो तीन जैन थे जिनका एक ठेकेदार था सुनिल बरोडे सुनिल दराडे और दूसरा विजय और तीसरा पतिया और हम पाकेले को निकाल देते हैं और पीछे सेवेज के साथ रहते हैं रहते हैं तो वह गलत भीवार करते उनके साथ किसी को बोलते कि मेरे को एकीच देदो अपने में में बाइप सब्सक्राइब्स अपार थोड़या को पाल में मुछ मुसिबत पर वहाया थो तो भाई बोला मैं अन्तिम भिया को देखा नहीं इसलिए फिर मैंने फोन लगाया अन्तिम भिया को फोन लगाया उसके बाद अन्तिम भिया उठाया मैंने बोला अन्तिम भिया हम बहुत मुसीबत में हैं हम को यह से ले जाओ नहीं तो हमको मार देंगे लोग धंकी दे रहे तो बीबी से पूछा झाओ उनके पाइसे नहीं थे तो भी ने बोला ठीक है मेरी जेवरात गिर्व रहो उसके बाद उन्हों ने गिर्व रहा हम को लेने आए हैं है और यहां पर हम पंद्रा से सोला जन गए थे बच्चे भी साथ में हमारे थे पर आपर अंतिम भी आए अब मेरा नाम सुरेज बगेले काहां रहती हो तो नमबर हम लोगों ने एक दूसरे के एक्सेंज कर लिये थे करनाटक गये थे दो ढ़ाई महिने पहले गन्ना कटाई के लिए कोई सुनिल नाम का विक्ति है इनको लेकर गया था गन्ना कटाई के लिए तो यह वाँ गये अभी मेरे पास इनका फोन आया चार या पांस तारीक को मेलाया इसको ने पहले देंगे हमारा काम पूरा होगा जब जाना लेगाओ तो बोले यह तो आने भी नहीं देते हैं ना हमारों को खाने के लिए पईसे दे रहे हैं ना कुछ और सुबह चार वज़े से रात के ग्यारा वज़े तक काम करवाते हैं तो मैंने का भाइ थीक है मैं अप्रशन से मदर लेता हूं फिर आपको लेने आता हूं थासन परखा सरकारी काम देरे चलेगा तो आप एक काम करो कुछ भी करो आँ को लेने आजाओ, नहीं तो हमने एक दो जन तो जान चले जाएगी क्योंकि आए दिन इनके साथ में बच्चियों के साथ में इनके साथ में अरकते हो पिर में ने अपनी पत्नी से बात की तो मेरी पत्नी ने कहा कि तुम्हारे पास पैसे नहीं हैं तो मैं तुम्हें अपनी रखमें देती हूं तुम इनको गिर्वी रखो और उनको छुडा कर तो परवा मत करना और इन 15 मजदूरों को और बच्चों को सबसल लेकर आना और इनके परिवार के सुपरत लगाना जो भी होगा देखेंगे जब इनको लेकर आया हूँ तो उन लोगों ने जब मैं इनको लेने गया तो मेरे सामने गोविंदा नाम का एक ड्राइवर है वो एक बच्ची के साथ में छिडखानी कर रहा था मैं जेसा ही वहाँ गया बच्ची दोड़ते हो मेरे पास आई और बोले अंकल मुझे बचा लो तो मैंने का ठीम जओ मैंने से बात करता हूँ जब मैंने गया वहाँ तो उनोंने मुझसे कहा कि तु यहां आया है अच्छी बात है आप थो यहां से लेगर नहीं जा सकता एक काम हम कर सकते तेरे को पेसा चाहिए तो तू पेसा ले ले ले, लेकिन इनको इनको आ छोड़- पेशा नहीं लूगा करने आए कि हम सहाब को हमारी बात बताएं और सहाब फिर जो भी उचित मार्क दर्सन हमारों को बताएंगे वह करेंगे हम तो पुलिस रिपोर्ट चाहते हैं क्योंकि इन लोगों को आज के 21 सदी में बंदक बना कर रखना दो महिने तक बहुत ही खतरना का प्राद किया है उन्होंने और अपने कबजे में रखकर महिला और बच्चों के साथ में इतनी खोटी और गलत हरकत करना आपका हां सर नाम कहा लिखते हैं नाम मैं अंतिम पिता फत्तु जी स्वर्गिय सिटोले कहा रिती हो मैं बढ़वार रहता हूं सर इस हेलो लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना भुले